Hi guys, welcome to BE BANKER। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर एक्सप्रेस में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों और व्हाट्सएप ग्रुप्स में। आप कर सकते हैं हमें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर फॉलो डेली अपडेट्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, INS Ranjit, a Rajput class destroyer, was decommissioned at Visakhapatnam in May 2019. It was commissioned in dash. मतलब आपको साल का नाम बताना है। आईएनएस रंजीत एक राजपूत वर्ग विध्वंसक मई 2019 में विशाखापट्टनम में विघटित हो गया। इसकी शुरुआत, मतलब ये जो, अ, कमीशन हुआ था ये कब हुआ था? ये हुआ था 1983 को। आईएनएस रंजीत एक राजपूत वर्ग विध्वंसक मई 2019 को विशाखापट्टनम में विघ-, विघटित हो गया। कप्तान विष्णु भागवत द्वारा 15 सितंबर 1983 को कमीशन किए गए इस जहाज ने 36 वर्षों तक राष्ट्र के लिए सेवा प्रदान की है। उनके कमीशनिंग के बाद से जहाज 2190 दिनों के लिए 7,43,000 समुद्री मील से अधिक दूरी तय कर चुका है। ठीक है, तो ये इस, इस शिप का नाम क्या है? आईएनएस रंजीत। कितने इयर्स तक इसने सर्विस दी? 36 इयर्स। इसका स्टार्टिंग, अ, ईयर कौन सा था, कमीशनिंग ईयर कौन सा था? 1983। और इसको डीकमीशन कब कर दिया गया? 2019 में। चलिए बढ़ते हैं आगे। Where did India and United States hold the Indian US bilateral trade meeting in May 2019? Bharat और संयुक्त राज्य अमेरिका ने भारत यूएस में मई 2019 में द्विपक्षीय व्यापार बैठक कहाँ की? तो आपको यहाँ पे जगह का नाम बताना है। तो ये बैठक अभी रिसेंटली दिल्ली में हुई, नई दिल्ली में। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने इंडिया यूएस, अ, में नई दिल्ली में बिलतराई व्यापार बैठक की, मतलब बाइलैटरल, अ, व्या-, व्यापार की बैठक की। भारत ने, अ, नई दिल्ली में आयोजित होने वाले अमेरिकी trade winds Indo Pacific business forum और मिशन की पहल की सराहना की। फोरम वितरकों, प्रतिनिधियों और भागीदारों को एक साथ लाएगा। 8 से 10 मई 2019 तक व्यापार से व्यापार बैठकों में भाग लेकर के बिक्री करने में सक्षम करेगा। तो ये बेसिकली द्विपक्षीय बैठक है, मतलब इंडिया और यूएस दोनों की। ये हुई दिल्ली में। ये इन्हांस करेगा दोनों कंट्रीज के बीच में ट्रेड को और व्यापार से व्यापार को ये बढ़ाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who was conferred with V.K. Krishna Menon Award 2019 in the UK for his contribution as a pioneer of decolonized journalism? विवादास्पद पत्रकारिता के अग्रणी के रूप में उनके योगदान के लिए यूके में वीके कृष्णन मेनन, कृष्णा मेनन पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया?
ये सम्मानित किया गया जीडी रॉबर्ट गोवेंडर को। लंदन मूल के पत्रकार जीडी रॉबर्ट गोवेंडर को ब्रिटेन में वी कृष्णा मेनन अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया। इन्हें विवादात्मक पत्रकारिता के अग्रणी रूप में योगदान के लिए सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार भारतीय राजनयिकीय और राजनेता वी के कृष्ण मेनन की 123वीं जयंती पर दिया जाता है। वह पहले व्यक्ति हैं जिन्हें मरणोपरांत मरणोपरांत वी के कृष्णा मेनन से सम्मानित किया गया। ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात कौन सी है कि वी के कृष्णा मेनन जो अवार्ड है वो हर हर साल वी के कृष्णा मेनन की बर्थडे मतलब जयंती पर दिए जाता है और रॉबर्ट गोवेंडर जो है वो पहले व्यक्ति बन गए हैं जिनके डेथ के बाद भी उनको इस अवार्ड से नवाजा गया है उनके पत्रकारिता के लिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Bajirao the last captive white tiger died recently at Sanjay Gandhi National Park. In which state is this park located? अंतिम बंदी सफेद बाघ बाजीराव की हाल ही में संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान में मृत्यु हो गई। यह पार्क किस राज्य में स्थित है? तो यह पार्क स्थित है महाराष्ट्र में। अंतिम बंदी सफेद बाघ बाजीराव का, इस बाघ का नाम क्या था? बाजीराव का हाल ही में मुंबई के बोरीवली में संजय गांधी नेशनल पार्क में निधन हो गया। वह 18 वर्ष का था और बुढ़ापे से संबंधित मुद्दों के कारण उसकी मृत्यु हो गई है, मतलब it's a natural death. Bajirao का जन्म 2001 में संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान में ही हुआ था। पार्क में छह शेष रॉयल बंगाल टाइगर हैं, जिनमें से चार महिलाएं और दो, दो पुरुष हैं, सभी दस वर्ष से अधिक उम्र के हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। ISRO is set to launch its radar imaging satellite on May 20, May 22, 2019 from Sriharikota in Andhra Pradesh. ISRO 22 मई 2019 को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से अपने रडार इमेजिंग उपग्रह को लॉन्च करने के लिए तैयार है। तो इस उपग्रह का आपको नाम बताना है। तो इसका नाम है R I sat two B R one. Okay, RISAT two B R one इसका नाम है। इसरो 22 मई 2019 को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से अपने radar imaging satellite RISAT two B R one को लॉन्च करने के लिए तैयार है। रीसैट एक रिमोट सेंसिंग उपग्रह है, सिंथेटिक एपर्चर रडार का उपयोग करके ऑल वेदर निगरानी का प्रदान करता है। रीसैट इसरो के पहले एमआई मौसम अवलोकन उपग्रहों में से एक है और दिन या रात में पृथ्वी के निरंतर दृश्य प्रदान करने के लिए इसको डिजाइन किया गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे। In which state the last one year the number of Indian patents receiving organs from brain dead donors has gone up gone up by 56%? पिछले एक वर्ष में किस राज्य में ब्रेन डेड डोनर से अंगों को प्राप्त करने वाले भारतीय रोगियों की संख्या में छप्पन प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो ये किस स्टेट में हुई है, किस राज्य में? तो ये हुई है तमिलनाडु में।
पिछले एक साल में मस्तिष्क मृत दाताओं से अंगों को प्राप्त करने वाले भारतीय रोगियों की संख्या तमिलनाडु में छप्पन प्रतिशत बढ़ी है। भारत में प्रत्यारोपित फेफड़ों की संख्या 2017 में 43 से बढ़कर 2018 में चौरासी हो गई। National organ and tissue transplant organisation NOTTO के अनिवार्य ने अनिवार्य किया है कि किसी अंग को किसी विदेशी नागरिक को आवंटित किया जा सकता है क्योंकि यह उसकी स्वीकृति देता है। ठीक है, तो ये 56% बढ़ी है, ये तमिलनाडु में बढ़ी है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट के रिगार्ड के फील्ड में ये बहुत बड़ा इंक्रीमेंट है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Who was bestowed with US Presidential Medal for Freedom, the nation's highest civilian honour in May 2019? मई 2019 में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान अमेरिका के राष्ट्रपति से किसे नाम सम्मानित किया गया, मतलब द्वारा किसे सम्मानित किया गया? तो ये किया गया टाइगर वुड्स को। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने टाइगर वुड्स को राष्ट्र के सर्वोच्च नागरिक सम्मान राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया है। वुड्स केवल चौथा और सबसे कम उम्र के गोल्फर हैं जिसे सर्वोच्च अमेरिकी नागरिक पुरस्कार मिला है। श्री ट्रंप ने खेल के इतिहास में सबसे महान एथलीटों में से एक के रूप में श्री वुड्स की प्रशंसा भी की। चलिए देखते हैं अगला question. Which of the following is the first Hollywood film to cross rupees 300 crore mark in India? Bharat में 300 करोड़ का आंकड़ा पार करने वाली पहली हॉलीवुड फिल्म कौन सी है? ये है एवेंजर्स की एंड गेम जो अभी रिसेंटली रिलीज हुई। मार्वल की blockbuster super hero film Avengers Endgame ने भारत में अपना दूसरा वीकेंड बंद कर दिया, जिसके क्लोजिंग के साथ ही उसे 311 करोड़ की कमाई हुई और साथ ही 300 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने वाली ये विदेश की सबसे पहली फिल्म बन गई है। देश में 300 करोड़ का आंकड़ा पार, पार करने वाली ये पहली हॉलीवुड फिल्म है। इसकी, इसने पिछले किस्त एवेंजर्स मतलब पिछला पार्ट एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर ने 227 करोड़ की कमाई की थी, जिससे इसका जो डिफरेंस है ये काफ़ी ज़्यादा है। वो 227 करोड़ था, ये 311 करोड़ है। और इसके पहले जो मूवी थी that was Titanic, जिसने इतनी आ, मतलब आ, इस लेवल पे हिट हुई थी, पर उसने इतने पैसे नहीं कमाए थे। पैसे के मामले में 300 करोड़ क्लब पार करने वाली एवेंजर्स एंड एंड गेम जो है ये पहली विदेशी मूवी बन गई है। चलिए देखते हैं अगला question. The Madras High Court directed the state government to relocate Mahashakti Mariamman Mariamman temple following its removal last year from the Girivalam path in dash. Madras high court ने राज्य सरकार को निर्देश दिया कि वह पिछले साल महाशक्ति मरियम्मन मंदिर को गिरिवलम मार्ग से हटाने के लिए डैश में स्थानांतरित करे। तो इसको तिरुवन्नामलाई में स्थानांतरित करने की हाईकोर्ट ने आदेश दिया है। मद्रास हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को इसके निष्कासन के बाद महाशक्ति मरियम्मन मंदिर स्थानांतरित करने का निर्देश दिया। न्यायमूर्ति रविचंद्र बाबू ने तिरुवन्नामलाई कलेक्टर को मूल स्थान से लगभग 270 मीटर की दूरी पर मंदिर को सौंपने का निर्देश दिया। चलिए देखते हैं अगला question. Which of the following has unveiled Azure blockchain service that would simplify the formation, management and governance? निम्नलिखित में से किसने एजर ब्लॉकचेन सेवा का अनावरण किया है जो गठन, प्रबंधन और शासन को सरल करेगा? तो ये है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने एजर ब्लॉकचेन सेवा का अनावरण किया है जो कि गठन, प्रबंधन और शासन को सरल करेगा। एजर ब्लॉकचेन सर्विस व्यवसायियों को अपना क्लाउड आधारित प्लेटफॉर्म पर अपने एप्लीकेशन विकसित करने का मौका देगा। माइक्रोसॉफ्ट ने जेपी के साथ साझेदारी की भी घोषणा की है मॉर्गन कोरम बनाने के लिए। ठीक है, तो ये हो गए आज के questions. Now it's time for question of the day. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है who has been appointed as the brand ambassador of Myntra in 2019। 2019 में किसे मिंत्रा का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? तो आपको देना है इसका जवाब। वो दीपिका पादुकोण या रणवीर सिंह है, विराट कोहली या अनुष्का शर्मा है, रणबीर कपूर या आलिया भट्ट है, या शाहिद कपूर या मीरा राजपूत है। इसका आंसर आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। अगर आपको इसका आंसर आता है दैट्स वेरी गुड, मतलब आपने कल वाली वीडियो देखी है। और अगर आपको इसका आंसर नहीं आता है तो आप जाकर के कल वाली वीडियो देख सकते हैं, इसका आंसर आपको उसमें मिल जाएगा। So thank you so much guys. PDF description box में है, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। एड्रेस और फ़ोन नंबर्स की डिटेल्स आपको स्लाइड पे दिख रही होगी। So thank you so much for watching, stay tuned to.